हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का exampathfinder में। आज की इस वीडियो में हम हाई कोर्ट ऑफ Madhya Pradesh यानी मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के द्वारा जो तीन वैकेंसीज घोषित की गई हैं तीन पोस्ट के लिए एंड वैकेंसीज अराउंड साठ से अधिक हैं, इस वैकेंसीज के रिलेटेड हम आज बात करने वाले हैं। सो, जैसा कि आप देख सकते हैं horticulturist के लिए अगर एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो मांगी गई है वह ग्रेजुएशन डिग्री मांगी गई है हॉर्टिकल्चर में। इसके साथ साथ एक साल का डिप्लोमा कोर्स अगर कंप्यूटर एप्लीकेशन में है तो वो भी एक एसेंशियल रिक्वायरमेंट है। एंड डिप्लोमा कोर्स जो होना चाहिए वो एक एमपी गवर्नमेंट के रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से होना चाहिए। इसके लिए जो अधिकतम आयु सीमा रखी गई है कैंडिडेट्स के लिए वह पैंतीस वर्ष की दी गई है। एंड सेकंड पोस्ट की अगर बात करें Junior Judicial Assistant के लिए तो इसके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन रखी गई है। एंड इसके लिए भी एक साल का डिप्लोमा कोर्स कंप्यूटर एप्लीकेशन में किसी भी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट जो कि एमपी गवर्नमेंट्स के अंडर आता हो। और सिमिलरली इसके लिए एज लिमिट पैंतीस वर्ष की दी गई है। थर्ड जो हमारा कैटेगरी है स्टेनोग्राफर का, इसके लिए भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट रखी गई है। सो यह ग्रेजुएट्स के लिए काफ़ी अच्छा मौका है एमपी ग्रेजुएट्स के लिए अगर वो अप्लाई करना चाहते हैं इस पोस्ट में। सो, इसके लिए बात करते हैं जो एडिशनल क्वालिफिकेशन है कि कैंडिडेट की जो ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए एंड उसके साथ साथ इंग्लिश शॉर्ट हैंड और इंग्लिश टाइप राइटिंग एग्ज़ाम किसी भी एमपी गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूट से पास uh, होने का सर्टिफिकेट होना चाहिए एंड जो स्पीड होनी चाहिए वो 80 वर्ड्स पर मिनट की रिक्वायर्ड होगी। इसके लिए जो अपर एज लिमिट है वह चालीस वर्ष है। यह सभी पोस्ट के लिए जो आवेदन प्रक्रिया रखी गई है वह ऑनलाइन है। इसके लिए स्टार्टिंग डेट तीस सात दो हज़ार इक्कीस की दी गई है, जिसे कैंडिडेट तीस आठ दो हज़ार इक्कीस तक भेज सकता है अपने आवेदन को। ऑफिशियल वेबसाइट जो mp high court की है यानी M P H C dot G O V dot in, candidate उस पर ज़्यादा डिटेल्स के लिए जा सकता है। एंड ऑफिशियल नोटिफिकेशन की अगर बात करें जिसमें काफ़ी डिटेल में सारे इंफॉर्मेशन दी गई होती है, वह आप हमारे प्लेटफॉर्म पे भी देख सकते हैं, जो कि है alert dot exampathfinder dot com. तो आते हैं हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। इस पर आप देख पा रहे हैं कि जो horticulturist की दो पोस्ट हैं वो अनरिजर्व के लिए है, वही एसटी के लिए एक पोस्ट है। सबसे अधिक पोस्ट Junior Judicial Assistant में है एंड इसमें देख पाएंगे आप fifty one plus three, तीन जो है वो फिजिकली हैंडीकैप कैटेगरी के लिए है। थर्ड जो पोस्ट है वो स्टेनोग्राफर की है, जो कि टोटल जिसमें चार पोस्ट आई हैं। सो, इसके लिए आप देख पाएंगे कि जो डिटेल्स हमने आपको एक्सप्लेन की, एज लिमिट क्या रहेगी, क्या एसेंशियल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, वो सारा आप इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देख पाएंगे। एंड फ्रेंड्स, इसके साथ साथ आप देखेंगे कि काफ़ी डिटेल में ये सारा इंग्लिश एंड हिंदी दोनों में एक्सप्लेन किया हुआ है इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को। तो आप अगर इंटरेस्टेड हैं इस पोस्ट के लिए तो आप जल्द से जल्द अप्लाई करिए। इसके लिए आप हमारे फोरम यानी community dot exampathfinder dot com की हेल्प भी ले सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट्स हो या आप कम्युनिटी से कुछ पूछना चाहते हो तो आप इस सेक्शन में आके और अपने क्वेश्चंस या अपने क्वेरीज पूछ सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। आशा करते हैं आपको हमारा काम अच्छा लगा। एंड अगर ऐसी बात है तो प्लीज़ हमारी वीडियोस को लाइक एंड शेयर करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।